नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं नॉलिज बज वराज के वडियो में हम रिव्यू करेंगे टॉपर्स नोट्स के बिपी एसी के बिहार लोग सेवा हायो के जीएस पेपर वन भाग दो का भारत और बिहार की आधुनी के इतिहास का ठीक है ना यह जो नोट्स है दोस्तो पॉइंट तो पॉइंट मतलब फोकस इस्टोडिव मटेरियल है इससे नोट्स के टोटल आपको दस भाग देखने को मिल जाएंगे जिसमें जीएस पेपर वन के चार भाग जीएस पेपर टू के छे भाग और एक हिंदी का अलग से नोट्स आपको देखने को मिलेगा मतलब कि आपको इस बुक को देखने के बाद आपको कही और से कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है आप अंतिम समय में बहतरीन तरीके से रिवाइज भी कर सकते हैं और बहुत ज्यादा सटिक जानकारी आपको इनके नोट्स में देखने को मिलने वाला है ठीक है इस नोट्स देखेगा यह जो नोट्स है दोस्तों प्रिलिम्स और मिंस दोनों के लिए इंप्वाटेंट है विपी एस्टी के एकजाम के लिए समान्य धिन पेपर टू भाग दो जिसमें भारत और बिहार के आधुनिक इतिहास को कवर किया ठीक है अब दोस्तों आप देखेंगे भार भारत और बिहार का आधुनिक इतिहास सबसे पहले भारत में यूरोपीय सक्ति का आगमन मुगल समराज्य का पतन उसके बाद नए राजियों का उदय उसके बाद भारत में ब्रेटिस सक्ता का स्रिधी करन एयों विस्तार 1877 तक के प्रसासनिक संगठन 1877 के विद्रो 1858 के प्रसासनिके प्रिवर्तन उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे समाजी के धार्मी के सुधार आंदोलन 19-20 सदी उसके बाद ब्रेटिस सासन के तहते अर्ध वैस्ता सिप्छा और प्रेश का विगास है ब्रेटिस सासन के खिलाब लोगप्रीय आंदोलन राष्ट्रवाद का जन में उदारवाद का चरन 1885 से 1905 उग्रवादी संगर राष्ट्रवाद का यूग है चरम पंती चरन 1905 से 1909 उसके बाद दोस्तों जन आंदोलन गांधी यूग है सवाराजज्जे के लिए संगर से 1925 से 1949 फॉसके बाद शॉतंतनत्ता की और 1940 से 1947 स्वतंत्ता की पूर्वे संधिया पर भारत महतयपूर्ण व्यक्ति योंग घटना आयं उसके बाद महतयपूर्ण व्यक्ति और साहित dir भिहार की पत्रिका का प्रेश ठीक है ना प्त्रिका सेट में आपको 11 देखने को मिलेंगे जो प्राइस होगा वो 32 रुपए में कम्प्लीट 11 आपको देखने को मिलेंगे ठीक है तो इस बुक का दोस्तों हमने विश्य सुची देख लिया अब दोस्तों आप देखेंगे यहां पर कि यहां पर QR कोड दिया हुआ जिसको आप स्कै पहला एक्सराइज देखेंगा भारत में यूरोपीय सकती का आगमन अब यहां पर दोस्तों देखेंगा सबसे पहले बताया गया कि प्रुदगाली आया 1498 में उसके बाद बिरिटिस आया उसके बाद आपको डेच आया उसके बाद फ्रेंच आया बीच में तो इस तरह से जानकारी दिया गया माइंड म्याप कतुरू गया मतलब फिकर के माध्यम साब को समझाने का कोशिज्स किया गया कि ताकि आप आफासानी से समझ सके उसके इसके बाद दोस्तों यूरोपी यूरोपी के भारत आगमन को प्रोसाहित करने वाले का नरह Neitherخ पर सारे information को दिया गया है नोट में भी आपको जानकारी देखने को मिल जाएगा और काफी कुछ आपको देखने को मिलने वाला इनके बुक के अंदर यहां पर मैप जो होगा दोस्तों बहुत ही ज्यादा क्लियर देखने को लेगा simple language का यूज किया गया है और जगा जगा आपको मतलब बहुत ही अच्छा जानकारी देखने को मिलने वाला दोस्तों simple language मैं ठीक है ना बुक दोस्तों काफी ज्यादा बैतरीन है इस बुक को आप असानी से अंतिम समय में रिवाइज कर सकते है और टूड़ा पॉइंट है मतलब जो बीपीसी में पूछा जाएगा जितना आपको बीपीसी में करके आना है उसको बहुत ही वैतरीन तरीके से इनके नोट्स के अंदर कवर किया गया ठीक है अगला एक्सराइज दोस्तों देखेंगे मुगल समराज्य का पतन किस तरह से हुआ सबसे पहला और अंग्जेब की बारे में बेसिक जानकारी है विदेशी आकरमन हुआ उसके बाद दोस्तों विदेशी आकरमन को बहुत ही उत्तर कालीन मुगल समराज्य को कवर किया गया है जो शासक पर बारे में बताए उनके बारे में बोरा इसी जानकारी देखने को मिल जाएगा बहुत ही अच्छे तरीके से मिलने है ठीक है न अंगो आखिक आगे दोस्तों नई राज्यों का मुध्वा और देखने को को समझाया गया है और जो एक्जाम और्येंटेट इस नोट को तयार बनाया गया ठीक है उसके बाद भारत में ब्रेटिस सत्ता का स्रिधिकरन और विस्तार कैसे हुआ तो बंगाल से हुआ मुर्शिद कुलिखा के बारे में बताया गया काफी कुछ आपको ब्लैक होल की घटना है उसको देखी कितने सिंपल लैंग्वेज में बताया गया आपको सारा कुछ जानकारी देखने को मिलेगा दोस्तों क्लासिफिकेशन बहुत अच्छे तरीके से किय बहुत लंबा किसी भी टापिक को नहीं खीचा गया जितना जानकारी आपको एक्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है उतने ही जानकारी को आपको इस बुक में सामिल किया गया ठीक है इस बुक को जरूरा पर्सिस किजिए दोस्तों और इस नोट को कम्प्लिट सिरीज को पर अलग से कुछ भी आपको पढ़ना नहीं है क्योंकि निच और यह जो नोट से ना एंसी आट का कम्प्लिट है मतलब सॉल्यूसन है एंसी आटी के जगह पे आप इस नोट को आप देख सकते हैं बहुत ही बहतेरी न तरीके से सारे जानकारी को इस नोट के अंदर सामिल किया गया है ठीक है चैट्टर नमर 11 जैसे देखिएगा दोस्तों ब्रेटिस आसन के खिलाफ लोग प्रिया आंदोलन कौन-कौन से हुए लोगों के प्रति प्रति लोगों के प्रतिरूद के लिए जिम्मेदार कारण नागरिक विद्रो सारा कुछ जानकारी सन्यासी विद्रो ह हो गया बहुत स्वाट में समझाए गया है सारे टापिक को ठीक है और बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में समझाए गया है बहुत ज्यादा लंबा नहीं की जा गया है बहुत ही ज्यादा मज़ा आने वाल है दोस्तों इस नोट्स को आपको स्टड़ी करने में कम्प्लीट स् पुर्वे संध्या पर भारत सीमा योग हो गया उससे रिलेटेट जो भी इंपॉर्टन टॉपिक है वो कवर किया गया है ठीक है महत्पुर्ण व्यक्ति व्यक्ति और घटनाएं जैसे गौड़ने जेनरल हो गये उनके सासनकाल में क्या-क्या घटना हुए है उनके बारे में बताया गया है सारा कुछ आपको जानकारी देखने को मिलने वाला है क्रांतिकारी घटनाएं हो गया है उसके बाद आप देखेंगे धर में पर गांधी जी के विचार ठीक है यह टॉपिक कौन सा है वैक्ति के बारे में देखने को मिलेगा उससे रिलेटेट जो कोसर पूछे जाते है वो भी यहां समलित किया गया है गांधी जी का प्रारंबिक जीवन क्या था सारा कुछ आपको देखने को मिलेगा मतलब complete study material है point to point है और इस book को देखने के बाद आपको कुछ और पढ़न कितिहास ठीक है बहुत ही सांधार लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया हुआ है टूटल आपको 11 book order करना है और इस बुक का जो MRP मैंने बता दिया दोस्तों 32 रुपए COD आप कर सकते हैं ठीक है और कोई भी डाउट होगा इसके अलाबा तो आप लोग कमेंट करक अगले वडियो में परिसे मिलते हैं ठाइक्यू